Hello everyone, welcome to Magnet Brains. मैं हूं करीना, आप सबकी EVS educator and I hope आप सब हेल्दी होंगे। सो, आज की वीडियो स्टार्ट करने से पहले बता देती हूं कि Magnet Brains प्रोवाइड कराता है किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक की free and high quality education. इसके साथ साथ हमारा एक हिंदी मीडियम चैनल भी है जहां पर आपको मिल जाएंगी क्लासेस सिक्स से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक की सारी वीडियोस, जिसमें आपको UP board, Delhi board, Bihar board, MP board and Rajasthan board के भी वीडियोस अवेलेबल हैं। साथ में आपको मिलते हैं फुली ऑर्गेनाइज्ड कोर्सेज जिसमें आपको डेली प्रैक्टिस क्वेश्चंस भी प्रोवाइड करवाए जाते हैं। Also E notes and e books का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है, सो उसे ग्रैब करने के लिए भी लिंक को चेक कर लीजिएगा। सो आज की वीडियो स्टार्ट करने वाले हैं हम चैप्टर नंबर फोर से, जो कि है our family and friends. Okay, so हमारी फैमिली ही हमारी सबसे पहली फ्रेंड है, है ना स्टूडेंट्स। सबसे पहले जो हमारे दोस्त होते हैं, हमारे फ्रेंड्स होते हैं, वो कौन होते हैं स्टूडेंट्स? हमारी फैमिली। ठीक है, सो किसी और पे सबसे ज़्यादा ट्रस्ट करने से पहले आपको स्टूडेंट्स अपने फैमिली से ही क्या करनी चाहिए, अपनी बातों को शेयर करना चाहिए, है ना। सो आपकी मदर सबसे पहले आपकी फ्रेंड है, आपके फादर आपके सबसे पहले फ्रेंड है, है ना। फिर आपके ग्रैंड पेरेंट्स जो आपको बेड टाइम स्टोरी सुनाते हैं, है ना, और भी नई नई चीज़ें आप सीखने को आपको मिलती हैं आपके फैमिली में। सो सबसे पहले फ्रेंड्स आपकी कौन होते हैं? आपकी फैमिली। ओके, सो आज हम शुरुआत करने वाले हैं चैप्टर फोर से, हमारी फैमिली के बारे में आज हम डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है, कि आखिर ये फैमिली होती क्या है और कितनी टाइप्स की फैमिलीज होती है, ये सब हम आज डिस्कस करने वाले हैं। इसके पहले की वीडियोस मतलब कि चैप्टर वन, चैप्टर टू, चैप्टर थ्री की वीडियोस जिसने भी अभी तक वॉच नहीं करी है, जल्दी से वॉच कर लीजिए, उसमें आपको सारी की सारी नॉलेज मिल जाएगी जो भी मैंने वहाँ पर शेयर करी है। सो Magnet Brains के चैनल पर सारे के सारे वीडियोस आप चेक कर सकते हैं। ओके, सो चलिए शुरू करते हैं चैप्टर फोर से, विच इज आवर फैमिली. ठीक है, तो चलिए आज हम एक साथ में गाना गाने वाले हैं, एक सॉन्ग जल्दी से सिंग करने वाले हैं, साथ में एक अच्छी सी स्टार्ट देते हैं और शुरू करते हैं एक गाने के साथ। ठीक है, the first people to know you, the ones who give you name, they give love and care and a place to belong. Love your family, love your family. जी हाँ स्टूडेंट्स, हमेशा अपनी फैमिली को क्या करना है, सबसे पहले अपनी फैमिली से प्यार करना है। ठीक है, सो, समझ लेते हैं इस गाने का मतलब क्या है जो अभी अभी हमने साथ में गाया है। So the first people to know you, मतलब कि सबसे पहले लोग जो होते हैं, सबसे पहले हमारी लाइफ में जो लोग होते हैं वो कौन है? हमारी family. The ones who gave you name, है ना। सबसे पहले वो आपको क्या देते हैं जब आप पैदा होते हैं, बहुत छोटे से होते हैं, है ना, रोते हुए इस लाइफ में आते हैं, इस वर्ल्ड में आते हैं, है ना। सो आपको सबसे पहले नाम कौन देता है? आपकी family. Okay, they give love, आपको क्या करते हैं? बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं। आपकी क्या करते हैं? सबसे ज़्यादा care and a place to belong, मतलब कि आपको एक रहने के लिए घर देते हैं, है ना, अपना घर हम जिसे कहते हैं वो आपसे शेयर करते हैं। लव योर फैमिली, हमेशा अपनी फैमिली से क्या करना है? प्यार करना है और यही गाना हमेशा सिंग करते रहना है। ठीक है स्टूडेंट्स, सबसे पहले लोग आपकी लाइफ में जो होते हैं उन्हें आपको वो ही वही सबसे पहले आपको जानते हैं, है ना। मतलब कि आपकी फैमिली सबसे पहले आपको जानती है, आपको नाम देती है, आपसे प्यार करती है, आपकी बहुत अच्छे से केयर करती है, आपको अच्छे से बड़ा करती है, अच्छी अच्छी चीज़ें सिखाते हैं और आपको रहने के लिए एक अपना घर देते हैं, है ना। सो हमें हमेशा अपनी फैमिली से क्या करना है? बहुत ज़्यादा प्यार करना है, उनको कभी परेशान नहीं करना है। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं। ठीक है, सो फैमिली, आज हम सबसे पहले फैमिली को समझ लेते हैं अच्छे से कि फैमिली क्या होती है। ठीक है, a family is a group of people. ठीक है, फैमिली एक ग्रुप ऑफ पीपल है, मतलब फैमिली में, है ना, कोई एक जना तो नहीं रहता, है ना, मतलब कि सिर्फ, मतलब कोई सिर्फ एक ही नहीं रहता ना, क्या होता है? ग्रुप होता है, ग्रुप ऑफ पीपल, है ना, बहुत सारे लोग रहते हैं हमारे साथ, रिलेटेड टू वन अनदर, है ना, सब एक दूसरे से ही रिलेट करते हैं, है ना, हमारे अपने होते हैं। दे लिव टुगेदर, वो हमेशा साथ रहते हैं, इन द सेम हाउस। ठीक है, हम सब जो हमारे परिवार के लोग होते हैं, हम सब एक साथ रहते हैं, है ना। So all family members share things, सारे फैमिली मेंबर्स जो होते हैं, सारे फैमिली मेंबर्स आपस में अपनी अपनी चीज़ें शेयर करते हैं, है ना, आपस में सब प्यार करते हैं, अपनी फीलिंग्स उनकी हम अच्छे से समझ सकते हैं, है ना, उनके आइडियाज़ हमसे वो शेयर करते हैं। जैसे आपका कोई भाई है, वो आपके घर में आकर आपको कोई आइडिया बताता है, आप अच्छे से सुनते हैं, है ना। And problems with one another, और हमारी लाइफ में जो भी सारी प्रॉब्लम्स होती है हम किससे शेयर करते हैं स्टूडेंट्स? हम अपनी फैमिली से शेयर करते हैं ना, अपने मम्मी पापा से, हमें कोई भी दिक्कत होती है, हमें स्कूल में कोई परेशानी होती है, हम सबसे पहले जाकर अपने पेरेंट्स से डिस्कस करते हैं, है ना। वही तो हमारा कौन है, परिवार, हमारी फैमिली। सो स्टूडेंट्स, हमेशा हम अपनी चीज़ें शेयर करते हैं, केयर करते हैं, एक दूसरे की फीलिंग्स को समझते हैं, एक दूसरे की केयर करते हैं, बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं एक दूसरे से, है ना। अपने भाई बहनों को भी परेशान करते हैं, मस्ती करते हैं, है ना, और अपनी प्रॉब्लम्स भी डिस्कस करते हैं। ओके स्टूडेंट्स, सो यही है फैमिली, ठीक है, ये होता है एक परिवार। ओके, टाइप्स ऑफ फैमिली, अब हम डिस्कस करेंगे टाइप्स ऑफ फैमिली, मतलब कि कितनी टाइप्स ऑफ फैमिली होती है। There are different kinds of families, मतलब कि बहुत तरह तरह की फैमिलीज होती है, ठीक है, जिसमें सम आर स्मॉल, कुछ फैमिली बहुत ज़्यादा छोटी होती है, स्मॉल होती है, एंड सम आर लार्ज, कुछ फैमिलीज बड़ी होती है, ठीक है। We live with our parents, हम किसके साथ रहते हैं स्टूडेंट्स? हम अपने पेरेंट्स के साथ रहते हैं, है ना, अपने मम्मी के साथ, अपने पापा के साथ रहते हैं एक ही घर में। Our brothers and sisters also live with us, मतलब कि हमारा भाई या हमारी बहन भी हमारे साथ रहती है, है ना। सो, कितने टाइप्स की फैमिली होती है? कुछ स्मॉल होती है और कुछ लार्ज होती है। तो चलिए इसके टाइप्स जानते हैं, ठीक है। Okay students, so nuclear family, ठीक है, सबसे पहले है न्यूक्लियर फैमिली। अब स्टूडेंट्स, न्यूक्लियर फैमिली मतलब कि छोटी family, small family. Okay, in a small family parents and one और टू लिव टुगेदर, ठीक है। In a small family parents and one और टू चिल्ड्रन, ठीक है, मतलब कि हमारे पेरेंट्स, मतलब कि हमारी मदर, हमारे फादर, है ना, और वन और टू चिल्ड्रन, मतलब कि ज़्यादा नहीं, सिर्फ एक या दो बच्चे भी होते हैं उसी घर में, ठीक है। दे लिव टुगेदर, सब आपस में रहते हैं, मम्मी पापा, है ना, आप, आपकी बहन या आपका भाई, ठीक है। सो ये न्यूक्लियर फैमिली में कितने, अ, लोग रहते हैं? थ्री या फोर, है ना, ज़्यादा से ज़्यादा थ्री या ज़्यादा से ज़्यादा four. Okay, it is called a nuclear family, ठीक है। ये बहुत ही ज़्यादा छोटी फैमिली होती है क्योंकि इस फैमिली में सिर्फ कौन होते हैं? हमारी मम्मी, हमारे पापा, ठीक है, और आप, ठीक है, इसके साथ साथ आपकी बहन या आपके भाई, ठीक है, सिर्फ इतने ही लोग होते हैं इस न्यूक्लियर फैमिली में, इसलिए कहा जाता है इसे एक छोटी सी फैमिली, स्मॉल फैमिली। यहाँ पर देख रहे हैं आप स्टूडेंट्स, ये देखिए, ये फादर है, ये मदर है, है ना, ये अब स्टूडेंट्स जैसे कि ये ब्रदर सिस्टर है, आपस में भाई बहन है, ठीक है स्टूडेंट्स। ओके, न्यूक्लियर फैमिली बहुत छोटी सी फैमिली होती है, आपको याद रखना है। अब चलते हैं जॉइंट फैमिली की तरफ। जॉइंट फैमिली को अच्छे से समझ लेते हैं कि क्या होता है, ठीक है। इन लार्ज फैमिलीज मतलब कि ऑब्वियसली बहुत बड़ी फैमिली होती है, देयर आर मैनी मेंबर्स, ठीक है। इस जॉइंट फैमिली में बहुत सारे क्या होते हैं, बहुत सारे मेंबर्स होते हैं। Okay, there are many members that live together in the same house, ठीक है। सो जॉइंट फैमिली एक लार्ज फैमिली होती है, यानी कि बहुत बिग बड़ी फैमिली होती है। There are many members, many members यानी कि बहुत सारे लो-, लोग होते हैं दैट लिव टुगेदर, जो सब साथ मिलकर रहते हैं इन द सेम हाउस, एक ही घर में सब आपस में साथ मिलकर रहते हैं। In these families children live with parents, है ना, चिल्ड्रन मतलब कि बच्चे अपने पेरेंट्स के साथ रहते हैं, ठीक है। देन उसमें होते हैं ग्रैंड पेरेंट्स यानी कि दादा या दादी, वो भी होते हैं जॉइंट फैमिली में। अंकल्स, आंट्स, अंकल आंट मतलब कि आपके चाचा चाची भी साथ में रहते हैं। एंड कजिन्स मतलब कि चाचा चाची के भी बेटे रहते हैं या बेटी रहती हैं, है ना। जैसे कि such a family is called a joint family. इसी फैमिली को क्या कहा जाता है स्टूडेंट्स, जॉइंट फैमिली, ठीक है। अब स्टूडेंट्स जैसे कि आपने देखा होगा बहुत बिग फैमिलीज होती है, है ना, उसमें क्या कौन रहता है, पापा मम्मी, है ना, आप, आपका भाई या बहन। अब साथ में कौन कौन हो जाता है स्टूडेंट्स, क्या कौन कौन आ जाता है, ग्रैंड पेरेंट्स, ग्रैंड पेरेंट्स मतलब कि आपके दादा दादी, ठीक है। देन चाचा चाची, है ना, चाचा चाची के भी बेटे या उनकी बेटी वो रहते हैं साथ में, है ना, मतलब कि उन्हें हम क्या कहते हैं, कजिन्स कहते हैं। चाचा चाची यानी कि अंकल और आपकी आंट के बच्चों को हम क्या कहते हैं, कजिन कहते हैं। Okay, such a family is called a joint family. इसी फैमिली को कहा जाता है जॉइंट फैमिली, यानी कि बहुत ही बड़ी फैमिली। ओके स्टूडेंट्स, समझ आ रहा है आपको? बहुत ही सिंपल है, जॉइंट फैमिली बड़ी होती है, न्यूक्लियर फैमिली छोटी होती है। ये देख रहे हैं आप, ये देखिए जॉइंट फैमिली में बहुत सारे लोग रहते हैं, जैसे कि दादा दादी हैं, चाचा चाची होते हैं, है ना, हमारे पेरेंट्स होते हैं, हमारे सिबलिंग यानी कि हमारा भाई बहन होता है, है ना, हमारे कजिन्स होते हैं। सो ऐसे ही फैमिली यानी कि बहुत बड़ी फैमिली साथ मिलकर रहती है एक ही घर में और उसे जॉइंट फैमिली कहा जाता है। ओके सो स्टूडेंट्स, अब हम बात करते हैं सिंगल पेरेंट फैमिली की, ठीक है। नाम से ही समझ आ रहा है सिंगल पेरेंट, ठीक है, इसमें एक ही पेरेंट होता है, सिंगल यानी कि एक ही पेरेंट होता है फैमिली में। इन सम फैमिलीज, कुछ फैमिलीज में one or more children live either with the father और द मदर।
अब स्टूडेंट्स, कुछ फैमिलीज़ में क्या होता है, जैसे कि जो बच्चे होते हैं, है ना, बच्चे किसके साथ रहते हैं? अपनी मम्मी के साथ रहते हैं या तो फिर वो अपने पापा के साथ रहते हैं, है ना। कुछ इंसिडेंट्स हो जाते हैं उनकी फैमिली में या कुछ भी लाइक प्रॉब्लम हो जाती है, है ना। तो स्टूडेंट्स वो बच्चे किसके साथ रहते हैं? अपनी मम्मी के साथ रहते हैं, है ना, या तो फिर अपने पापा के साथ रहते हैं। यानी कि पेरेंट, मतलब कि पेरेंट सिर्फ एक ही होता है, या तो सिर्फ मम्मी होती है या तो सिर्फ पापा होते हैं, है ना। कौन होता है? या तो सिर्फ फादर होते हैं पेरेंट या तो सिर्फ मदर होती है पेरेंट। ओके, और उनके साथ कौन रहते हैं? उनके बच्चे, ठीक है, उनके चाइल्ड या children. Such families are known as single parent families. इन्हीं फैमिलीज को सिंगल पेरेंट फैमिली कहा जाता है क्योंकि इसमें सिर्फ सिंगल पेरेंट यानी कि एक ही पेरेंट होता है। या तो सिर्फ मदर पेरेंट होती है या तो सिर्फ फादर पेरेंट होते हैं। Okay students, so very simple, single parent family सही कहा जाता है। जैसे आप देख लेंगे इस पिक्चर में, है ना, सिर्फ फादर एक पेरेंट है और उनके दो बच्चे हैं, ठीक है। ऐसी फैमिली को सिंगल पेरेंट फैमिली कहते हैं। स्टूडेंट्स आपको याद करते जाना है अच्छे से, है ना। न्यूक्लियर फैमिली छोटी family, joint family big family, single parent family में सिर्फ एक ही पेरेंट होता है। अब स्टूडेंट्स हम रोल्स की बात कर लेते हैं। जो हमारी फैमिली में लोग होते हैं, हमारे साथ जो रहते हैं, उनके क्या रोल्स होते हैं, उनके क्या महत्व है, है ना। So family members are related to each other. जो हमारे फैमिली मेंबर्स हैं वो आपस में सब एक दूसरे से ही कनेक्टेड हैं, रिलेटेड हैं। Okay, they help each other and love and take care of each other. सब आपस में एक दूसरे की हेल्प करते हैं, मदद करते हैं और प्यार करते हैं एक दूसरे की, एक दूसरे को। देन आपस में सब एक दूसरे की केयर करते हैं, है ना। Okay, so each family member has a different role to play. Her family member का अलग अलग रोल होता है, है ना स्टूडेंट्स। जैसे कि आपने देखा होगा अपने पापा को, पापा शॉप संभालते हैं, है ना, शॉप पर जाते हैं, काम करते हैं, पैसे कमाते हैं। बट मम्मा जो है, मम्मा घर में रहती है, मम्मा घर के काम संभालती है, खाना बनाती हैं, है ना, बच्चों को संभालती हैं, है ना। ग्रैंड पेरेंट्स का काम अलग होता है, ग्रैंड पेरेंट्स छोटे मोटे काम करते हैं घर में क्योंकि वो बहुत बड़े होते हैं, ओल्ड होते हैं, सो वो कुछ घर के छोटे मोटे काम करते हैं एंड आपको स्टोरीज सुनाते हैं, आपके साथ खेलते हैं, मस्ती करते हैं, है ना। सो सबके अलग अलग रोल्स हैं। ओके, हर फैमिली मेंबर अपना अपना रोल निभाता है। ओके, Mother cooks food for the family. अब वही बात मैंने अभी बताई आपको कि जो ममा है वो घर पे सबके लिए खाना बनाती है बहुत delicious. She keeps the home neat and tidy. अब ममा क्या करती है, घर को साफ सुथरा रखती हैं। She helps us in our studies. वो हमारी स्टडीज़ में हमारी मदद करती है ना। मैं भी जब छोटी थी तो मेरी ममा भी मुझे बहुत हेल्प करती थी, है ना। सो होमवर्क कराने में, है ना, और राइटिंग अच्छी लिखवाती थी। सो, यही काम मम्मा लाइक आपकी स्टडीज़ में आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प करती हैं, है ना। She also take care of us when we are not well. अच्छा, जब हम बीमार पड़ते हैं, है ना, सो हमारी हेल्प कौन करता है? हमारी मम्मा, है ना, हमारे आसपास रहती हैं, हमारी मदद करती हैं, हमें अच्छा अच्छा खाना खिलाती हैं, है ना, हमारी सेहत का ध्यान रखती हैं। सो, आपको क्या करना है स्टूडेंट्स, आपकी मम्मा को ज़ोर से हक करना है और उन्हें कहना है thank you. सिर्फ मम्मा को ही नहीं स्टूडेंट्स, आपको अपने पेरेंट्स को हक करना है और उन्हें हमेशा thank you कहना है, क्योंकि वो आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं। ओके सो स्टूडेंट्स, चलिए नेक्स्ट समझते हैं फादर का क्या रोल होता है। Okay, father works in the office. Father बहुत ज़्यादा काम करते हैं ऑफिस में या शॉप पर, है ना। So he earns money for the family. अब फादर क्या करते हैं, पैसे कमाते हैं हमारी फैमिली के लिए, है ना, ताकि वो हमारी स्टडीज़ करवा सके, हमें अच्छा खाना खिला सके, है ना। फूड के लिए पैसे कौन देता है? फादर, है ना। और अच्छी स्टडीज़ के लिए पैसे कौन देता है? फादर, है ना। सो फादर बहुत ज़्यादा क्या करते हैं, हार्ड वर्क करते हैं और मनी अर्न करते हैं। He buys clothes and toys for us. वो हमारे लिए नए नए कपड़े खरीदते हैं, टॉयज दिलाते हैं। He also helps mother to keep the house neat and tidy. और फादर क्या करते हैं, मम्मा की भी हेल्प करते हैं कुछ कुछ थोड़े बहुत कामों में। Okay, grandparents tell us stories. चलिए अब ग्रैंड पेरेंट्स का क्या काम होता है वो समझते हैं, ठीक है। Grandparents tell us stories. Grandparents हमें स्टोरीज सुनाते हैं। टीच अस मोरल वैल्यूज, हमें अच्छी अच्छी बातें सिखाते हैं। एंड प्ले विथ अस, हमारे साथ खेलते हैं, right. They love and look after us, हमें बहुत प्यार करते हैं और हमारी केयर करते हैं। All right students, so grandparents का अलग रोल है, फादर का अलग रोल है, मदर का अलग रोल है, सब हमारी बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं, हमारी टेक केयर करते हैं, है ना। तो स्टूडेंट्स अपने पेरेंट्स की हमेशा हेल्प करनी है और उनकी केयर करनी है। Okay, a happy family helps each other. एक अच्छी फैमिली हमेशा एक दूसरे की हेल्प करती है, मदद करती है, है ना। सो, हम भी देख लेते हैं कि हम कैसे हेल्प कर सकते हैं अपनी फैमिली की। Okay, we should help our parents.
हमें अपने पेरेंट्स की हेल्प करनी चाहिए, है ना। कुछ कुछ छोटे जो काम होते हैं लाइक ग्लास भर के देना अपनी मम्मा या अपने पापा को या अपने ग्रैंड पेरेंट्स को, है ना, उनको टाइम पर मेडिसिन देना, और अगर आपके घर में पेट है, डॉग है या कैट है, उनकी केयर करना, है ना, मम्मा को थोड़ा बहुत किचन में आप काम करवा सकते हैं। सो, ये कुछ लाइक चीज़ें हैं, ये कुछ काम है छोटे जो आप कर सकते हैं और ऐसे ही रिस्पॉन्सिबल बन सकते हैं। Okay, we should keep the things in the proper place. अब स्टूडेंट्स आप क्या करते हैं, जैसे कि आप खेलते हैं अपने टॉयज़ के साथ, है ना, सो वो टॉयज़ बिल्कुल ऐसे ही फेंक देना, सो ऐसे बिल्कुल भी नहीं करना है। आपको अपने टॉयज़ के साथ खेलने के बाद उनको प्रॉपर प्लेस पे रखना है, है ना। सेम जब आप पढ़ते हैं, आप स्टडी करते हैं, अपनी बुक्स को टेबल पर, अपने स्टडी टेबल पर अच्छे से अरेंज करना है, ठीक है। आप कोई भी लाइक चॉकलेट खा रहे हैं, है ना, चॉकलेट आपने खा ली, वो गार्बेज आपको डस्टबिन में थ्रो करना है, है ना। ये कुछ काम करके आप अपने पेरेंट्स की हेल्प कर सकते हैं। Okay okay students, we should get groceries from the market, है ना। मम्मा के साथ हमें जाना चाहिए साथ में, उनके साथ ग्रॉसरी शॉपिंग पर, है ना। We should lay the dining table before each meal, ठीक है। अब डाइनिंग टेबल पर भी आप कुछ हेल्प कर सकते हैं, जैसे कि, आ, प्लेट्स वगैरह आप निकाल कर वहाँ पर अच्छे से अरेंज कर सकते हैं, है ना। Okay, we should help our parents to keep the house neat and tidy. Obviously students, आपको हमेशा अपने पेरेंट्स की हेल्प करनी है अपने घर को साफ सुथरा रखने में, है ना। जैसे कि आप बुक्स को अपने जगह पर ही रखेंगे, टेबल पर, लाइक जो जहाँ आप स्टडी करते हैं वहाँ पर आपको अरेंज करनी है। टॉयज़ को अच्छे से रखना है, कपड़ों को इधर उधर नहीं फेंकना है, आपको अच्छे से अरेंज करना है, ठीक है। फिर आप कुछ चॉकलेट्स खाते हैं, उस चॉकलेट्स का गार्बेज आपको नहीं फेंकना है, कहाँ रखना है, डस्टबिन में आपको डाल देना है, है ना। ये कुछ काम करके आप अपने पेरेंट्स की बहुत ज़्यादा हेल्प कर सकते हैं। इससे आपका हाउस हमेशा नीट एंड क्लीन रहेगा, ओके, और आपकी मम्मा भी परेशान नहीं होंगी। So our parents feel happy when we help them. हमारे पेरेंट्स बहुत ज़्यादा खुश होते हैं, है ना, जब हम उनकी हेल्प करते हैं, छोटे-छोटे काम हम करना सीखते हैं, रिस्पॉन्सिबल बन जाते हैं, सो हमारे पेरेंट्स हमारे बहुत खुश हो जाते हैं, है ना, वो बहुत ज़्यादा प्राउड फील करते हैं। We should love and respect them. हमें हमेशा उन्हें अच्छे से प्यार करना चाहिए, उनकी रिस्पेक्ट करनी चाहिए, उनकी केयर करनी चाहिए, है ना। सो स्टूडेंट्स, इसी ये सब करके ही आप क्या बनेंगे, एक अच्छे स्टूडेंट बनेंगे एंड बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल हो जाएंगे, है ना। आई होप आप सब आज से ये सब करने वाले हैं। Okay students, so Relations in a family. अब हम रिलेशंस को अच्छे से समझ लेते हैं कि कौन से कौन से रिलेशंस होते हैं और, और हम उन्हें क्या कहते हैं। ओके, सबसे पहले पेरेंट्स, मतलब कि जो हमारे फादर और मदर हमारे कौन होते हैं स्टूडेंट्स? हमारे पेरेंट्स होते हैं, ठीक है। हमारे मम्मी और पापा क्या कहलाते हैं? हमारे पेरेंट्स। ओके, सिस्टर, अब सिस्टर क्या कहलाती है? A daughter of your parents who is elder और यंगर, मतलब कि आपकी बड़ी बहन, आपकी बड़ी बहन एल्डर सिस्टर और यंगर सिस्टर, ठीक है। अब स्टूडेंट सबसे पहले मैं एल्डर बता देती हूँ। एल्डर मतलब कि बड़ी और यंगर मतलब कि छोटी, ठीक है। सो बड़ी बहन और छोटी बहन अगर है वो कौन होती है? वो कौन होती है स्टूडेंट्स? वो होती है डॉटर, ठीक है। अगर घर में कोई लड़की है जो हमारे मम्मी या हमारे पापा की बेटी है, हम उसे क्या कहते हैं? बेटी को इंग्लिश में कहते हैं डॉटर। ओके, नाउ ब्रदर, ठीक है। अब स्टूडेंट्स मम्मी पापा का बेटा, बेटे, बेटे को क्या कहेंगे? सन। क्या कहेंगे? सन, ठीक है। चाहे वो बड़ा हो यानी कि एल्डर हो, चाहे वो छोटा हो यानी कि यंगर हो, ठीक है, उसे हम क्या कहते हैं? सन, ठीक है। बेटे को कहते हैं सन और बेटी को कहते हैं daughter. Okay, grandfather and grandmother मतलब कि दादा दादी, ग्रैंडफादर दादा एंड ग्रैंडमदर हमारी दादी, ठीक है। वो क्या होंगे? आपके मम्मी पापा के भी पेरेंट्स होंगे, है ना स्टूडेंट्स। आपके मम्मी पापा के पेरेंट्स कौन है? आपके grandparents. Okay, now uncle, ठीक है स्टूडेंट। अब अंकल किसे कहते हैं? आपके पेरेंट्स के भाई। आपके पेरेंट्स यानी कि आपकी मम्मी या आपके पापा के जो भाई हैं उन्हें कहते हैं अंकल। ओके, और आंट कौन होती हैं? आंट हम किसे कहते हैं? आपकी मम्मी या आपके पापा की बहन को कहते हैं आंट। ओके, नाउ नेफ्यू। अब नेफ्यू कौन है? सन ऑफ योर ब्रदर या एंड सिस्टर, ठीक है, मतलब कि आपके भाई या आपके बहन का बेटा होता है nephew. Okay, son of your brother और सिस्टर, ठीक है, आपके भाई या आपकी बहन का बेटा होता है नेफ्यू। नाउ नीस, नीस कौन होती है? आपके भाई या आपकी बहन की बेटी। ओके, आपका कोई भाई है जिसकी बेटी है उसे कहेंगे नीस। ओके, या आपकी कोई बहन है उनकी कोई बेटी है सो उसे कहेंगे niece. Okay, so students nephew हम अपने भाई या बहन के बेटे को कहते हैं और नीस कहते हैं अपने भाई या बहन की बेटी को। वेरी इजी। ओके, अब कजिन्स कौन होते हैं स्टूडेंट्स?
आपके अंकल या आपके आंट के, आपके अंकल या आपके आंट के बेटे या उनकी बेटी, ठीक है, उनके जो भी बच्चे होते हैं वो हमारे कौन होंगे? कजिन्स होंगे, कजिन ब्रदर या कजिन सिस्टर। आपने देखा होगा आपकी मामा या मामी की जो बेटे हैं, उनके बच्चे हैं, उन्हें हम क्या कहते हैं? हमारे कजिन्स, है ना। हमारे चाचा चाची के बच्चे कौन होते हैं? हमारे cousins. Okay, so very simple, uncle या आंट के जो भी बच्चे होंगे, उनके चिल्ड्रन होंगे, वो होंगे हमारे कजिन्स। ओके, आई होप ये आपको समझ आ रहा है। बहुत ही इजी है, आप अच्छे से एक बार देख लीजिए। ओके, चलिए नेक्स्ट पर चलते हैं, रिलेशंस इन अ फैमिली। ठीक है, आप जो मैंने बताया ग्रैंड पेरेंट्स होते हैं, ठीक है, तो स्टूडेंट्स ग्रैंड पेरेंट्स में भी दो टाइप्स है, इसे मैं अभी डिटेल में समझा देती हूँ आपको। All members of a family are related to one another, है ना। ये तो बहुत ही इजी है कि सारे जो फैमिली मेंबर्स हैं सब आपस में कनेक्टेड हैं, रिलेटेड हैं। ठीक है, let us listen to Anu what she is saying about her family. अब अनु जो है अपनी फैमिली के बारे में कुछ बता रही है, यहाँ पर देख लेते हैं। Okay, the parents of my father, मतलब कि फादर के पेरेंट्स, मतलब कि आपके पापा के पेरेंट्स आर माय पैटर्नल। अब स्टूडेंट्स यहाँ पर एक ट्रिक है, आपके आपको पापा वर्ड याद रखना है। ओके, आपके पापा के जो भी पेरेंट्स होंगे उन्हें हम कहते हैं पैटर्नल। क्या कहते हैं? पैटर्नल। ओके, सो आपको पी वर्ड यानी कि पापा से आपको याद रखना है पैटर्नल, और मम्मा से आपको याद रखना है एम वर्ड जो कि है मैटरनल। ठीक है, सो आपके मदर के पेरेंट्स मतलब कि आपकी मम्मी के जो पेरेंट्स हैं वो होंगे मैटरनल ग्रैंड पेरेंट्स, जिन्हें हम नाना नानी कहते हैं। और आपके पापा के जो ग्रैंड, आपके पापा के जो पेरेंट्स हैं वो कौन होंगे? आपके पैटर्नल ग्रैंड पेरेंट्स, जिन्हें हम दादा दादी कहते हैं। ओके, सो पापा वर्ड से आपको पैटर्नल याद रखना है एंड मामा वर्ड से आपको मैटरनल याद रखना है। ओके, मैटरनल ग्रैंड पेरेंट्स होते हैं हमारे नाना नानी, और जो पैटर्नल ग्रैंड पेरेंट्स होते हैं वो हमारे दादा दादी। ओके, वेरी इजी स्टूडेंट्स, यहाँ पर देख लीजिए, है ना, ये फैमिली ट्री के थ्रू आप समझ सकते हैं जो मदर के जो हैं, मदर के जो पेरेंट्स हैं वो हमारे नाना नानी हैं, ये नाना नानी, और जो पापा के पेरेंट्स हैं वो हमारे दादा दादी हैं। Okay, very easy, yes.
सो सरनेम बता देती हूँ स्टूडेंट्स, सरनेम यहाँ पर क्या होती है, members of the family है वो कॉमन सरनेम, ठीक है, हमारे फैमिली मेंबर्स का एक कॉमन नेम होता है, ठीक है। Surnames are always written after the first name, ठीक है, सरनेम हमेशा फर्स्ट नेम के बाद लिखा रहता है, ठीक है। सपोज यहाँ पर एक एग्जाम्पल है जैसे कि राजेश शर्मा है ना, सोहन अग्रवाल, तो ये अग्रवाल क्या हो जाएगा सरनेम, शर्मा क्या हो जाएगा सरनेम, है ना। फर्स्ट नेम के बाद हमेशा जो लिखा जाता है वो सरनेम होता है। एंड अब्दुल खान, ये देखिए ये surname, okay. Surnames are always written after the first name, first name के बाद। Are some examples of names, ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं, राजेश शर्मा, सोहन शर्मा, शर, अग्रवाल and Abdul Khan, okay. So they tell us the family to which a person belongs, ठीक है। ये हमें पता चल जाता है सरनेम के थ्रू कि वो कौन सी फैमिली से आते हैं, है ना। जैसे शर्मा फैमिली में सबकी शर्मा सरनेम होगी, है ना, अग्रवाल फैमिली में सबकी अग्रवाल सर, सरनेम होगी। Okay students, very easy, surname सबकी सेम होती है। ओके सो स्टूडेंट्स, आज हमने क्या कवर किया है, आज हमने कवर कर लिया है कि फैमिली क्या होती है, है ना, हमारी सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट कौन है, हमारी फैमिली, ठीक है, और कितनी टाइप्स की फैमिली होती है, ठीक है, हमारी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है एक फैमिली में रहकर, और हमारे पेरेंट्स का क्या रोल होता है, हमारे ग्रैंड पेरेंट्स का क्या रोल होता है, ये सारी चीज़ें हमने डिस्कस करी है। लास्ट में हमने सरनेम को समझा है कि सरनेम एक कॉमन नेम होता है जो हमारी फैमिली मेम्बर्स में सबका सेम होता है, है ना। सरनेम हमेशा हम फर्स्ट नेम के बाद लगाते हैं, जैसे कि अभी हमने एग्जाम्पल्स में देख लिया है ना, रोहित शर्मा, है ना, रोहित फर्स्ट नेम हो गया है, रोहित के बाद आ जाता है लास्ट नेम, जिसे एक सरनेम कहा जाता है, और ये एक फैमिली में सबका सेम होता है। इससे पता चल जाता है कि रोहित किस फैमिली को बिलोंग करता है। ओके सो स्टूडेंट्स, आज की वीडियो बस यहाँ तक की। ओके, और आपको अगर अच्छी लगी है वीडियो तो जल्दी से लाइक कर दीजिए, शेयर करिए अपने फ्रेंड्स के साथ। ऑल्सो Magnet Brains को कर लीजिए सब्सक्राइब, क्योंकि Magnet Brains प्रोवाइड कराता है किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक की free and high quality education. इसके साथ साथ आपको हिंदी मीडियम में मिल जाता है, ठीक है, जिसमें हिंदी मीडियम में आपको Delhi board, Bihar board, UP board, MP board and Rajasthan board available है। साथ में फुली ऑर्गेनाइज कोर्सेज हैं जैसे कि वैदिक maths, spoken English and exam time में क्रैश कोर्स भी प्रोवाइड करवाया जाता है। ओके, सो आप अदर प्लेटफॉर्म्स पर भी जुड़ जाइए जैसे कि Facebook, Instagram, Twitter, Telegram and WhatsApp, ताकि आप हमेशा अपडेटेड रहें Magnet Brains के साथ। ये है एप्लीकेशन एंड वेबसाइट, जल्दी से विजिट कर लीजिए इसको, and E-Notes and E-books का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है, उसे ग्रैब करने के लिए क्या करना होगा, जल्दी से लिंक को कर लेना होगा चेक। सो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Also keep watching and keep loving. Bye bye, take care, keep learning.